Bollywood bulletin. अभिनेता वरुण शर्मा ने अमृतसर में स्वर्ण मंदिर का किया दौरा। अभिनेता फुकरे तीन फीट की उल्लेखनीय सफलता के लिए आशीर्वाद लेने के लिए वहां गए थे, जिसने इस सप्ताह बॉक्स ऑफिस पर 100 करोड़ रुपए का आंकड़ा पार कर लिया है। स्वर्ण मंदिर, जिसे हरमंदिर साहिब के नाम से भी जाना जाता है, न केवल सिखों के लिए एक धार्मिक मंदिर है बल्कि शांति, एकता और विनम्रता का प्रतीक है। वरुण, जिन्होंने चूचा के अपने प्यारे किरदार के लिए अपार लोकप्रियता हासिल की है, फिल्म उद्योग की चकाचौंध और ग्लैमर के बावजूद जमीन से जुड़े रहने के महत्व को समझते हैं। अभिनेता ने स्वर्ण मंदिर के शांत परिसर में घंटों बिताए, श्रद्धा से सिर झुकाया और परमात्मा का आशीर्वाद मांगा। अत्यधिक लोकप्रिय कॉमेडी श्रृंखला की तीसरी सीरीज फुकरे तीन फीट की सफलता ने भारतीय फिल्म उद्योग में वरुण की स्थिति मजबूत कर दी है। टीवी अभिनेत्री मोनिका खन्ना ने कहा, मैंने कभी एक्टिंग नहीं सीखी। मोनिका अब आने वाले शो एक कुड़ी पंजाब दी में नजर आएंगी। उन्होंने साझा किया, मैंने अभिनय का कोई प्रशिक्षण नहीं लिया है। जब मैं मुंबई आई तो मुझे अप्रत्याशित रूप से एक शो में भूमिका मिली। मुझे वरिष्ठ कलाकारों के साथ काम करने का सौभाग्य मिला। मोनिका ने कहा, मैं अपने शो में जो कुछ भी करती हूँ वह उन लोगों से सीखती हूँ जिनके साथ मैंने सेट पर काम किया है। दुर्गा और चारू फेम अभिनेत्री ने आगे कहा, हालांकि मैं सीखने की प्रक्रिया को स्पष्ट करने में सक्षम नहीं हो सकती हूँ, लेकिन मैंने बारीकियां और अंतर्दृष्टि सीख ली है। मैंने देखा है कि अन्य कलाकार अपने किरदारों को कैसे निभाते हैं और मुझे आश्चर्य होता है कि अगर मैं उनकी जगह होती तो मैं उन भूमिकाओं को कैसे करती। बॉलीवुड सुपरस्टार akshaykumar की फिल्मों से सीखा एक्शन, पारस कलनावत। कुंडली भाग्य में श्रद्धा आर्य, प्रीता के रूप में, शक्ति आनंद, करण के रूप में, मनित जौरा, ऋषभ के रूप में, अंजुम फकीह, सृष्टि के रूप में, पारस, राजवीर के रूप में, सना सैयद, पालकी के रूप में, बसीर अली, शौर्य के रूप में, शालिनी महल, शनाया के रूप में भूमिका में है। यह पारिवारिक नाटक भावनाओं की एक पूरी श्रृंखला के साथ-साथ मानवीय रिश्तों की गहरी जटिलताओं का पता लगाता है और उन्हें जीवंत करता है। हाल के एपिसोड में दर्शकों ने देखा कि कैसे निधि, आकांक्षा जुनेजा, ने नोटिस किया कि जिन गुंडों को उसने प्रीता का अपहरण करने के लिए भेजा था, उन्होंने गलती से सृष्टि का अपहरण कर लिया है। इससे सृष्टि को पता चलता है कि प्रीता पर हमले के लिए निधि जिम्मेदार है।
हालाँकि, खुद को बचाने के दौरान सृष्टि को गोली लग जाती है और निधि सृष्टि को मारने के लिए उसे जिंदा जलाने की कोशिश करती है। टेम्पटेशन आइलैंड इंडिया का हिस्सा बनेंगे बिग बॉस ओटीटी दो फीट विजेता एलविश यादव। अपनी भागीदारी के बारे में एलविश ने कहा, मैं टेम्पटेशन आइलैंड इंडिया का हिस्सा बनकर बहुत उत्साहित हूँ। मुझे पसंद है कि यह शो कितना ईमानदार है। जब आप किसी रिश्ते में होते हैं तो कभी-कभी आपको यह सुनिश्चित करने की ज़रूरत होती है कि आपका रिश्ता कितना मजबूत है और क्या आप अपने साथी पर भरोसा कर सकते हैं। यह शो आपको ऐसा करने में मदद करता है ताकि आप देख सके कि क्या आपका साथी वास्तव में आपके लिए सही है। यह आपके रिश्ते को समझने का एक स्पष्ट तरीका है। टेम्पटेशन आइलैंड इंडिया तीन नवंबर को जियो सिनेमा पर प्रीमियर के लिए तैयार है। युवा आधारित शो का भारतीय रूपांतरण रोमांटिक रिश्तों को अंतिम परीक्षा में डालता है, जहां जोड़े स्वेच्छा से अलग हो जाते हैं। भारतीय संस्करण में मेजबान के रूप में करण कुंद्रा और मौनी रॉय भी शामिल हैं। बीएनटी की खास पेशकश।